Hello student, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर सेवन निर्देशांक ज्यामिति अर्थात Coordinate Geometry का ये हमारा पार्ट नंबर टेन वीडियो है। इस वीडियो में हम Exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर फोर अच्छी तरह से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो स्टूडेंट ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। पढ़िए, जांच कीजिए कि क्या बिंदु पाँच दशमलव पाँच कॉमा माइनस दो, छः कामा फोर और सात कामा माइनस दो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है? ऐसा त्रिभुज जिसकी दो साइडें क्या हों, बराबर हों। तो हमने मान लिया ए, बी और सी। ए पॉइंट हमने मान लिया five comma minus two, B point हमने मान लिया सिक्स कॉमा फोर और सी पॉइंट हमने मान लिया सेवन कॉमा माइनस टू। ठीक, तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सी दो साइडें बराबर हैं। यदि दो साइडें आपको बराबर आ जाए, अर्थात ए बी बराबर ए सी हो जाए या ए बी बराबर बी सी हो जाए या ए सी बराबर बी सी हो जाए, कोई भी दो साइड यदि बराबर हो गई तो आप कह सकते हैं कि ये एक त्रिभुज क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज है। ठीक, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें ए बी, ए सी और बी सी इनकी दूरी हमें ज्ञात करनी होगी। तो दूरी का फार्मूला क्या होता है, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक, ये होता है हमारा क्या, डिस्टेंस का फार्मूला। तो वहां पे लगाते हैं हमने ए बी, हमें ए बी निकालना है। तो ए बी निकालने के लिए क्या करना होगा, हमने किसी एक को क्या करते हैं, हमने मान लिया एक्स टू इसे, वाई टू इसे और इसे मान लिया एक्स वन और वाई वन। ठीक, तो रखिए x two minus x one, six comma six minus five, six minus five और four minus minus two, four minus minus two मतलब माइनस माइनस क्या हो जाएगा, फोर माइनस माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फोर प्लस टू तो क्या हो जाएगा, ये वन और फोर प्लस टू सिक्स, तो वन का स्क्वायर वन, सिक्स का स्क्वायर क्या हो गया थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स से वन क्या हो गया थर्टी सेवन। तो ए बी की डिस्टेंस क्या आ गई, ए बी की दूरी आ गई हमारे पास रूट थर्टी सेवन। ठीक, यहां तक समझ में आ गया। तो हमने ए बी की वैल्यू अभी निकाली है, अब निकालते हैं किसकी, बी सी की वैल्यू। ठीक, तो बी सी की वैल्यू क्या होगी वो देखिए। तो बी सी मतलब ये पॉइंट लेना है और हमारे पास ये पॉइंट लेना है, तो लेते हैं, इसे हम मानते हैं एक्स टू एक्स वन, इसे मानते हैं y two x two x one y one, x two y one y two अच्छे से लिख देते हैं। ठीक, देखिए क्या माना हमने, इसे माना एक्स टू वाई टू, इसे हम मानते हैं एक्स वन वाई वन। ठीक, तो x two minus x one, six minus seven, six minus seven और फोर माइनस माइनस टू, तो फोर माइनस माइनस टू, तो क्या हो जाएगा फोर प्लस टू, तो क्या हो गया फोर प्लस टू सिक्स को हो जाएगा। यहाँ पे आप इसे भी प्लस मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा फोर प्लस टू हो जाएगा, तो सिक्स माइनस सेवन वन हो गया और four minus two, four plus two six हो गया, तो क्या हो जाएगा वन प्लस थर्टी सिक्स, क्या हो जाएगा थर्टी सेवन। तो बी सी क्या आ गया थर्टी सेवन आ गया। तो हमारे पास ए बी क्या आया रूट थर्टी सेवन आया और बी सी क्या आया रूट थर्टी सेवन आएगा। अब देखिए ए सी, ए सी क्या हो गया ए और सी, इन्हें दोनों को लेना है, तो इन दोनों में फिर x two minus x one, seven minus five, seven minus five का होल स्क्वायर और minus two minus minus plus हो जाएगा, तो माइनस टू और माइनस टू क्या हो जाएगा, ठीक, तो यहाँ पे टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस क्या हो जाएगा minus two minus minus two, तो क्या हो जाएगा minus two minus minus plus two, तो प्लस माइनस खत्म हो जाएगा, तो ये फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे टू माइनस टू हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये तो टू माइनस टू जीरो होता है, जीरो का स्क्वायर जीरो, तो ये पार्ट तो खत्म हो गया, यहाँ पे बचा सेवन माइनस फाइव क्या हो गया टू, टू का स्क्वायर फोर, फोर का अंडर रूट क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, तो ए सी क्या आ गया हमारे पास, ए सी आ गया टू। तो आप देखिए समद्विबाहु त्रिभुज पूछ रहा है, तो समद्विबाहु मतलब दो साइड बराबर होनी चाहिए, तो हमारे पास क्या हो गया ए बी बराबर बी सी हो चुका है। तो आप कह सकते हैं कि जैसे कि हम देख सकते हैं कि ए बी बराबर बी सी, तो दिए गए बिंदु एक समद्विबाहु शीर्ष के त्रिभुज के शीर्ष हैं। ठीक, यदि ऐसा नहीं होता, दो साइड बराबर नहीं होती, तीनों अलग अलग आती, तो आप कह सकते कि शीर्ष नहीं है। ठीक, बट यहाँ पे है तो आप लिखेंगे कि त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हुआ। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आ रही होंगी। कोई भी दिक्कत है कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा। ठीक, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कीजिए। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे Shiv Shanti Classes फैमिली के एक सदस्य बन जाइए। ठीक, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Exercise 7.1 की क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।